करेंगे जो कि न्यू एंटी बुक से है और उल्ल एंटी बुक के अगर हम बात करें तो इसमें क्वेशन नुबर टैन है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो के एंट तक बने रही है चले शुरू करते हैं क्वेशन नंबर सिक्स्ट स्टेट्मेंट इस ABCD इस पैरलेलोग्राम यह हमारे पास फिगर गीवन है ABCD कर एक पैरलेलोग्राम है एंट AP and CQR on the diagonal BD जो BD diagonal है उसके ओपर A और C से परपेंडिकुलर है हमारे पास ठीक है शो करना है हमें टू पार्ट्स हैं देखिए जो फर्स पार्ट है वो क्या है कि जो ट्रेंगल AP CB है वो congruent होगा किस triangle के CQD CQD ठीक है तो हमें जी जो दो ट्रेंगल्स है ना इम दोनों ट्रेंगल्स को आपस में congruent प्रूव करना है तो देखिए को प्रूव करने के लिए आपको क्या होता है minimum 3 conditions की requirement होती है ठीक है तो हमारे पास कुछ conditions given है कुछ हमारे पास जो results given है उससे हम find out कर लेंगे ठीक है तो first देखिए हमारे पास के आगी हमने सबसे पहले ABCD एक parallelogram है तो parallelogram की property क्या होते है कि opposite sides are equal and parallel which means this side is equal होगी ठीक है यह side is equal होगी तो we will write solution of first AB is equal to DC because ABCD is a parallelogram ठीक है यह हमारे पास given था second एक है यह जो perpendicular है यह angle भी 90 degree के और यह angle भी 90 degree के यह भी हमें given है तो we will write angle CD sorry CQD is equal to angle APB each of 90 degree ठीक है यह again given है अब देखिए third condition अभी two lines होना देखिए इन two lines को मैं ऐसे दो कर लें क्या AB and CD और यह जो BD diagonal है वो एक बट यह हमारे पास सिरफ इस angle की बात करनी है में क्योंके में दो नो triangles की बात करनी है ठीक है तो इसका मतलब यह जो line है CD और यह जो line AB है इसमें जो BD हो एक diagonal जो है वो वो आपका एक transfer की तरह add कर रहा है तो यह जो angle है वो इस angle के equal हो जाएगा समझा गया तो अब देखें क्या लिखोगे also angle CD Q is equal to angle ABP और आप डिजन क्या लिखोगे alternate interior angles जो corresponding angles जितनी भी हमने इस type के angles पढ़े थे वो सब यहां बार-बार use हो रहे हैं ठीक है previous questions में भी use हो रहे है और alternate interior angles सबसे ज़्यादा use हो रहा है ठीक है तो देखें हमरे पर 3 conditions मिलगी A.A.S. ठीक है तो by A.A.S. ठीक है तो by A.A.S. congrency rule triangle A.P.B. is congruent to triangle C.Q.T. ठीक है यह हमने prove कर दिया है अब देखें सेकिंड पार्ट में का कहा रहा है A.P. जो है वो C.Q. के एक्वल होना चाहिए A.P. is this one and C.Q. is this one जो perpendicularous drogue किये गए है अब देखें हमने दोनों triangles को congruent प्रूव कर दिया है ठीक है तो यह तो आपको आता ही है कि जो corresponding parts, sorry, जो corresponding parts होते हैं कि नी भी दो congruent triangles के वो आपस में एक्वल होते हैं तो अगि यह दोनों triangles congruent है जो कि हमने भी प्रूव किया है तो यह corresponding parts क्या होंगे A.P. and C.Q. तो यह दोनों आपस में एक्वल हो जाएंगे reason is by C.P.C.T. rule corresponding parts of congruent triangles are always equal ठीक है I will write corresponding part of congruent triangles Okay, तो इस rule के help से गेकवल हो जाएंगे देखे, बिल्कुल सा question था, अगर आपको basics पता है, पहले होगराम की properties क्या होते हैं बस आपको यहाँ apply करने है और आपके जो previous knowledge है वो भी यहाँ पर काम आ रही है, ठीक है, Alliance and Angles वाले chapter की I really hope यह video आपके लिए useful रहेगा और आपको इस question समझ में आया होगा Please इस video को like कर दीजिए और जाब ज़्यादा चैनल को subscribe कर दीजिए Please do support, keep watching